Hello everyone, welcome to Vediphile. तो आज हम बात करेंगे बच्चों some important compounds of boron. किसके बात करेंगे? बोरोन के कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड के बारे में बात करेंगे जो जिनके बारे में हमसे क्वेश्चंस किए जाते हैं बच्चों, जैसे Orthoboric Acid हो गया, Diborane हो गया, Borax हो गया, इन सब के बारे में बच्चों हम बात करेंगे। बात क्लियर है? Some useful compound of boron are borax, orthoboric acid, diborane, ये सब क्या है? ये बोरोन के कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड है, यूजफुल कंपाउंड है बच्चों। बात क्लियर है? तो सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा बच्चों Borax से। किससे स्टार्ट करूंगा? सबसे पहले मैं Borax से सबसे पहले स्टार्ट करूंगा। तो Borax क्या होता है बच्चों, क्या उसका फॉर्मूला होता है, उसके बारे में बात करते हैं। तो Borax का फॉर्मूला होता है बच्चों N A two B four O seven dot ten H two O. ये होता है बच्चों एक Borax का फॉर्मूला। बात क्लियर है? It is the most important compound of boron. ये बोरोन का एक सबसे इंपॉर्टेंट कंपाउंड है बच्चों, जिससे हमें बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहां से हमें बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो बच्चों बहुत ध्यान से समझिएगा इसको। It is white crystalline solid and इसका फॉर्मूला क्या था हमने पढ़ लिया बच्चों। एक व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड है जिसका फॉर्मूला है N A two B four O seven dot ten H two O. बात क्लियर है यहां तक? Borax dissolve in water to give an alkaline solution. अगर Borax को बच्चों पानी के अंदर डिसॉल्व कर दिया जाए तो वो क्या देता है हमें? तो वो एक अल्कलाइन सॉल्यूशन देता है। That means N A O H plus H three B O three orthoboric acid देता है हमें। क्या बोला मैंने? अगर Borax को मैंने पानी के अंदर डिसॉल्व कर दिया तो वो एक बेसिक सॉल्यूशन दे देता है हमें, अल्कलाइन सॉल्यूशन दे देता है, जिसकी रिएक्शन क्या होगी? N A two B four O seven plus उसके अंदर हमने seven H two O water ले लिया, मतलब सेवन मोल वाटर के ले लिए हैं, तो हमें दो मॉलिक्यूल एन ए ओ एच के बनते हुए दिखाई दे रहे हैं और चार मॉलिक्यूल Orthoboric Acid में बोल दूं या फिर मैं बोल दूं एच थ्री बी ओ थ्री, ये फॉर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है यहाँ पे। बात क्लियर है बच्चों? ऑन हीटिंग Borax, अगर Borax को हीट किया जाता है बच्चों तो सबसे पहले वो वाटर मॉलिक्यूल को क्या करता है? लूज करता है and swells up. Water molecule क्या कर देता है? लूज कर देता है और क्या फॉर्म करता है? और वो फॉर्म करता है बच्चों सोडियम मेटाबोरेट। क्या फॉर्म करता है? सोडियम मेटाबोरेट फॉर्म करता है वो। ऑन फर्दर हीटिंग, अगर उसे और हीट किया जाता है, it turns into a transparent liquid. अगर उसको और हीट किया जाता है तो एक ट्रांसपेरेंट लिक्विड के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। It solidify into glass like material, जो कि सॉलिड धीरे धीरे सॉलिड में कन्वर्ट होता जाता है एक ग्लास लाइक मटेरियल के अंदर, जिसे हम क्या कहते हैं बच्चों? जिसे हम कहते हैं Borax बेड कहते हैं बच्चों। बात क्लियर है? क्या बोलते हैं? Borax बेड बोलते हैं जिसे हम। फॉर एग्जांपल मैं रिएक्शन की बात करूं तो क्या होगी? N A two B four O seven dot ten H two यहाँ पे लिया हुआ है मैंने, मतलब Borax लिया हुआ है। अगर मैं इसको हीट करता हूं बच्चों तो क्या होगा? सबसे पहले वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएंगे और वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल के तो मेरे पास क्या बचा? मेरे पास बचा बच्चों N A two B four O seven. ये बचा मेरे पास, क्या बचा बच्चों? N A two B four O seven मेरे पास बचा हुआ रह गया बच्चों। बात क्लियर है? अब मैंने इसको फर्दर हीट किया बच्चों, और हीट किया तो मुझे क्या मिला? मुझे मिला दो मॉलिक्यूल NaBO2 के मिले बच्चों। किसके मिले? NaBO2 के मिले, जिसे हम क्या बोलते हैं? जिसे हमने सोडियम मेटाबोरेट बोला है। बात क्लियर है? ये है हमारा सोडियम मेटाबोरेट और इसके साथ बच्चों B2O3 बाहर निकल गया है। क्या निकल गया है? B2O3 बाहर निकल गया है, जिसे हम बोरिक एनहाइड्राइड या फिर Borax बेड कहते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं? Borax बीड कहते हैं। बात समझ में है बच्चों कि किस तरह की रिएक्शन हुई है? The metaborate of many transition metal have characteristics colour. क्या होता है? जो मेटाबोरेट्स होते हैं बच्चों ट्रांजिशन मेटल्स के, उनके पास कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स कलर होते हैं and therefore borax bed test can be used to identify them in a laboratory. और उसी के लिए Borax बेड का टेस्ट जो होता है उसका यूज किया जाता है उनको लेबोरेटरी में आइडेंटिफाई करने के लिए। बात क्लियर बच्चों? मैं बात करता हूं for example when borax is heated in a Bunsen burner flame with cobalt oxide on a loop of platinum wire. क्या बोला मैंने बच्चों? अगर मैं Borax को क्या करता हूं, हीट करता हूं बंसन बर्नर फ्लेम पर कोबाल्ट ऑक्साइड और लूप ऑफ प्लेटिनम वायर के साथ, तो मुझे ब्लू कलर का क्या मिलता है? कोबाल्ट मेटाबोरेट मिलता है, जिसका फॉर्मूला क्या होता है? CoBO2 का होल ट्वाइस कोबाल्ट मेटाबोरेट बेड मिलता है। बात क्लियर है बच्चों? तो ये था हमारा किसके बारे में, एक Borax के बारे में था, जहां पे हमने एक मेटाबोरेट देखा बच्चों, मेटाबोरेट फॉर्म हो रहा था और उसके साथ ही एक क्या फॉर्म हुआ था, Borax बेड फॉर्म हुआ था। तो हमसे यही पूछा जाता है बच्चों कि अगर मैं Borax को हीट करते हैं तो क्या हमें सोडियम मेटाबोरेट मिलता है और उसके साथ क्या मिलता है हमको, उसके साथ हमें Borax बेड मिलता है। तो इसी से हमें क्वेश्चन किए जाते हैं बच्चों कि Borax बेड कब मिलता है, किसकी रिएक्शन कराने में मिलता है, उसको हम फ्लेम करते हैं तो कैसा कलर देता है वो हमें, वो सब चीज़ों के बारे में हमसे पूछा जाता है बच्चों। बात क्लियर है? अब मैं बात करता हूं बच्चों Orthoboric Acid की। Orthoboric Acid क्या होता है बच्चों? Orthoboric Acid का फॉर्मूला होता है H3BO3। बात क्लियर क्या होता है बच्चों? H3BO3 होता है इसका फॉर्मूला। अब मैं बात करूं orthoboric acid is a white crystalline solid. ये भी एक व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है विद सोपी टच, मतलब एक साबुन जैसा टच होता है बच्चों किसके अंदर, Orthoboric Acid के अंदर। बात क्लियर है बच्चों यहां तक? अगर मैं बात करूं बच्चों सॉल्युबिलिटी की, तो it is sparingly soluble in water, मतलब वाटर के अंदर इतना ज्यादा सॉल्युबल नहीं होता है। बट अगर मैं किसको, अगर मैं हाइड्रोबोरिक एसिड को या फिर मैं बोल दूं Orthoboric Acid को हॉट वाटर के अंदर सॉल्युबल करूं तो वो कंप्लीटली सॉल्युबल हो जाएगा बच्चों। बात क्लियर है? That means normal water के अंदर वो इतना ज्यादा सॉल्युबल नहीं होता है, बट अगर मैं हॉट वाटर की बात करता हूं तो वहां पर वो बहुत ज्यादा सॉल्युबल हो जाता है, हाईली सॉल्युबल होता है। बात क्लियर है? It can be prepared by acidifying an aqueous solution of borax. क्या बोला मैंने बच्चों? आपने देखा था कि अगर Borax को एसिडिफाई कर दिया जाए एक्वस सॉल्यूशन ऑफ एसिड से, मतलब अगर Borax की रिएक्शन एक्वस एसिड्स के साथ करवा दी जाए तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें Orthoboric Acid मिल जाएगा। फॉर एग्जांपल आप यहां देख पा रहे हैं Na2B4O7 क्या है, Borax दिया हुआ है बच्चों। अगर इस Borax की रिएक्शन दो मॉलिक्यूल HCl के साथ करा दें और पांच मॉलिक्यूल H2O के ले लें, दैट मींस एक्वस एसिड एक ले लें, तो हमें क्या मिलेगा बच्चों, हमें दो मॉलिक्यूल NaCl के और चार मॉलिक्यूल H3BO3 के फॉर्म होते हुए दिख रहे हैं। दैट मींस ये एक रिएक्शन आप देख पा रहे हैं जहां पर हमने Orthoboric Acid को क्या कर लिया है, फॉर्म कर लिया है बच्चों। बात क्लियर है यहां तक? It is also formed by the hydrolysis. Hydrolysis के भी हम इसका फॉर्मेशन कर सकते हैं बच्चों। कैसे? It is also formed by the hydrolysis of most boron compounds. क्या बोला मैंने? जो बोरोन के कंपाउंड होते हैं, फॉर एग्जांपल बोरोन हैलाइड ले लो, बोरोन हाइड्राइड ले लो, अगर उनका हाइड्रोलाइसिस करा दें हम, दैट मीन्स उनकी वाटर के साथ रिएक्शन करवा दें हम, तो भी हमें हाइड्रोबोरिक एसिड या मैं कह दूं Orthoboric Acid का फॉर्मेशन होता हुआ दिख सकता है बच्चों। बात क्लियर है? मैं बात करूं बच्चों स्ट्रक्चर की कि हाइड्रोबोरिक एसिड की स्ट्रक्चर कैसी होती है। It has a layered structure बच्चों, इसकी स्ट्रक्चर एक लेयर्ड स्ट्रक्चर होती है in which the planar BO3 units are joined by hydrogen bond. जिसके अंदर क्या होता है, BO3 यूनिट जो होती है मेरी, वो हाइड्रोजन बॉन्ड्स के साथ क्या होती है, जुड़ी हुई होती है बच्चों। बात क्लियर है? कैसी होती है? एक लेयर्ड स्ट्रक्चर होती है और जिसके अंदर BO3 यूनिट जो होती है मेरी, प्लेनर BO3 यूनिट जो होती है वो हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ क्या होती है, जुड़ी हुई होती है। जैसे कि आप यहां देख पा रहे हैं, ये क्या है मेरी, ये एक हाइड्रोबोरिक एसिड की या मैं कह दूं Orthoboric Acid की क्या है, स्ट्रक्चर है। बात क्लियर है? Structure of boric acid, the dotted line represent the hydrogen bond. इसके अंदर जो आप डॉटेड लाइन देख पा रहे हैं, ये सब, ये सब क्या है मेरे, ये मेरे हाइड्रोजन बॉन्ड्स को शो कर रहे हैं बच्चों। किसको शो कर रहे हैं? हाइड्रोजन बॉन्ड को शो कर रहे हैं। बात क्लियर है? Boric acid is a weak monobasic acid. क्या होता है बच्चों? बोरिक एसिड एक वीक मोनोबेसिक एसिड है बच्चों। कैसा है? वीक मोनोबेसिक एसिड है। ऐसा क्यों बोला मैंने बच्चों, बताइए? वीक मोनोबेसिक एसिड क्यों बोला मैंने बच्चों? इसको अब जस्ट हम थोड़ी सी देर बाद पढ़ेंगे बच्चों। बात क्लियर है? इससे पहले मैंने आपको इस बोरिक एसिड की स्ट्रक्चर की बात की थी बच्चों, तो हमसे क्वेश्चन किया जाता है बच्चों कि बोरिक एसिड की स्ट्रक्चर कैसी होती है। तो कैसी होती है, हम क्या बोलेंगे, एक लेयर्ड स्ट्रक्चर होती है जिसके अंदर हमारी BO3 यूनिट जो है, प्लेनर BO3 यूनिट जो है वो हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। बात क्लियर है? अब मैंने बोला था बच्चों अभी कि ये मेरा इस एक वीक मोनोबेसिक एसिड है। ऐसा क्यों बोला था? It is not behave as a acid but act as a Lewis acid by accepting electrons from hydroxyl ion. क्या बोला मैंने बच्चों? ये एक एसिड है बट ये H प्लस डोनेट नहीं करता है, ये एक लेविस एसिड है। तो ये क्या करता है, ये हाइड्रोक्सिल आयन के पास से इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करता है बच्चों। क्या करता है? हाइड्रोक्सिल आयन के पास से इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करता है। फॉर एग्जांपल मैं बात करता हूं, एक हाइड्रोबोरिक एसिड ले लिया मैंने, या मैं बोल दूं Orthoboric Acid ले लिया बच्चों।
उसकी रिएक्शन मैंने कराई वाटर के साथ। अब वाटर में आप जानते हो बच्चों एक H plus होता है, एक OH माइनस होता है बच्चों। बात क्लियर है? तो हमारा हाइड्रोबोरिक एसिड ने क्या किया, Orthoboric Acid ने क्या किया, उसने एक OH को अपने पास ऐड कर लिया, मतलब OH माइनस को अपने पास ऐड कर लिया और खुद कन्वर्ट हो गया है BOH4 minus में कन्वर्ट हो गया है बच्चों। किसमें? BOH4 minus में कन्वर्ट हो गया है और एक H3O plus बाहर निकल गया है बच्चों। बात क्लियर है? तो आपने क्या देखा बच्चों यहाँ पे, आपने ये देखा कि जो मेरा BOH3 था, BOH3 का होल ट्राइस था, उसने एक OH माइनस को अपने पास ले लिया है और अपने पास लेने के बाद किसमें कन्वर्ट हुआ है, BOH4 minus में कन्वर्ट हो गया है। तो ये लेविस एसिड की तरह बिहेव क्यों किया बच्चों? क्योंकि इसने OH माइनस को एक्सेप्ट किया है अपने पास, और जो OH माइनस को ले लेगा वो कैसा कहलाता है, वो एसिड कहलाता है बच्चों। इस बात को भी ध्यान रखिएगा बच्चों। हमसे क्वेश्चन ये किया जाता है कि जो हमारा Orthoboric Acid होता है, या मैं बोल दूं हाइड्रोबोरिक एसिड जो होता है, वो एसिड की तरह बिहेव क्यों करता है। उसके ऑप्शन दे दिए जाते हैं हमें, क्योंकि वो H plus donate करता है, क्योंकि वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग करता है, या वो OH माइनस से इलेक्ट्रॉन अपने पास लेता है, या फिर नन ऑफ these, ऐसे करके ऑप्शन चार दे दिए जाएं तो हम राइट आंसर किसको करेंगे कि वो OH माइनस से इलेक्ट्रॉन लेता है, OH माइनस को अपने अंदर ऐड कर लेता है, इसलिए वो लेविस एसिड की तरह बिहेव करता है। बात क्लियर है बच्चों? बात समझ में आई बच्चों कैसे बोला मैंने इसको? ठीक है। On heating orthoboric acid above 370 kelvin temperature forms metaboric acid. अगर Orthoboric Acid को बच्चों 370 केल्विन टेम्परेचर से ज्यादा टेम्परेचर पे हीट किया जाता है तो वो एक मेटाबोरिक एसिड का फॉर्मेशन करते हैं, जिसे हम बोल सकते हैं HBO2, metaboric acid का फॉर्मेशन करते हैं, which on further heating yields boric oxide. और अगर उसको फिर हीट कर दिया जाए तो वो बोरिक एसिड, बोरिक ऑक्साइड का फॉर्मेशन कर देंगे, that means B2O3 का फॉर्मेशन कर देंगे। जैसे कि आप रिएक्शन देख पा रहे हैं यहां पर, अगर H3BO3 या फिर Orthoboric Acid को मैंने हीट किया तो मुझे एक मेटाबोरिक एसिड मिला बच्चों। मेटाबोरिक एसिड क्या होता है, HBO2 का फॉर्मेशन होता हुआ दिखा, और उसको अगर मैं फर्दर हीट किया तो मुझे B2O3 form होता दिख रहा है, बोरिक ऑक्साइड फॉर्म होता हुआ दिख रहा है बच्चों। बात क्लियर है कैसे मैंने ये वाली रिएक्शन करी है? अब हम बात करते हैं बच्चों Diborane की। तो Diborane का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों? फॉर्मूला होता है B2H6। The simplest boron hydride is known as diborane. अगर बोरोन का मैं सिंपलेस्ट हाइड्राइड की बात करूं तो बच्चों वो होता है हमारा Diborane होता है बच्चों। बात क्लियर है? It is prepared by treating boron trifluoride with LiAlH4 in diethyl ether. मैं क्या बोल रहा हूं बच्चों, मैंने बोला हम किस तरह डाई इसका फॉर्मेशन कर सकते हैं Diborane का। अगर BF3 की रिएक्शन, बोरोन ट्राइफ्लोराइड की रिएक्शन LiAlH4 lithium aluminium hydride के साथ करा दी जाए तो मुझे ये Diborane का फॉर्मेशन होता हुआ दिख जाएगा बच्चों। किसका? एक Diborane का फॉर्मेशन होता हुआ दिख जाएगा, उसके साथ LiF और AlF3 बाहर निकलते हुए दिख जाएंगे। बात क्लियर है कैसे फॉर्मेशन करते हैं Diborane का बच्चों, समझ में आया ये चीज? A easy laboratory method for the preparation of diborane involves the Oxidation of sodium borohydride with iodine. क्या बोला बच्चों? अगर सोडियम बोरोहाइड्राइड जो है उसकी सोडियम के साथ रिएक्शन करा दें तो भी मुझे क्या मिल जाएगा बच्चों? Diborane मिल जाएगा। जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ ये दे रखा है मुझे सोडियम बोरोहाइड्राइड, अगर इसकी रिएक्शन मैं आई टू के साथ करा दूं तो क्या हो जाएगा? ऑक्सीडेशन हो जाएगा बच्चों। ऑक्सीडेशन मतलब इलेक्ट्रॉन्स का लॉस होना, ऑक्सीडेशन हो जाएगा और मुझे क्या मिल जाएगा? ये Diborane का फॉर्मेशन होता हुआ दिख जाएगा और NaI और H2 gas वहां से बाहर निकलते हुए दिख जाएंगे साइड प्रोडक्ट के रूप में। That means हमने लेबोरेटरी मेथड से भी एक Diborane का फॉर्मेशन कर लिया है बच्चों। बात क्लियर है यहां तक कि कैसे ये रिएक्शन हुई है? Diborane is also produced on an industrial scale. Diborane को बच्चों एक इंडस्ट्रियल स्केल पर भी प्रिपेयर किया जा सकता है, प्रोड्यूस किया जा सकता है। कैसे? By the reaction of BF3 with sodium hydride. अगर BF3 की रिएक्शन बच्चों सोडियम हाइड्राइड के साथ करा दें तो वहां भी हमें Diborane का फॉर्मेशन होता हुआ दिख जाता है। फॉर एग्जांपल जैसे BF3 है उसकी रिएक्शन में सोडियम हाइड्राइड NaH के साथ करा दूं फॉर 50 केल्विन टेम्परेचर के ऊपर तो मुझे B2H6 का फॉर्मेशन होता हुआ दिख जाएगा और NaF बाहर निकलता हुआ दिख जाएगा बच्चों। तो एक इस मेथड से भी हम क्या कर सकते हैं, Diborane का फॉर्मेशन कर सकते हैं बच्चों। बात क्लियर है। अगर मैं बात करूं बच्चों फिजिकल स्टेट की तो Diborane मेरा एक कलरलेस कंपाउंड होता है। कैसा होता है? कलरलेस कंपाउंड होता है और हाईली टॉक्सिक गैस होती है बच्चों। क्या होती है? हाईली टॉक्सिक गैस होती है with a boiling point of 180 kelvin. बात क्लियर है बच्चों। और बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है? 180 केल्विन होता है बच्चों। बात क्लियर है। Diborane catches fire spontaneously upon exposure to air. अगर Diborane को एयर की प्रेजेंस दे दी जाए तो वो फायर में कन्वर्ट हो जाती है बच्चों। That means बहुत जल्दी बर्न आउट हो जाती है। बात क्लियर है। Diborane का क्या हुआ एक physical method? It burns in oxygen releasing large amount of energy. वो बर्न होती है और ऑक्सीजन रिलीज करती है, large, large amount of energy को वो क्या करती है, रिलीज करती है। फॉर एग्जांपल आप यहां पर Diborane देख पा रहे हैं B2H6, अगर इसको मैं ऑक्सीजन की प्रेजेंस दे दूं तो ये अपना ऑक्साइड बना लेगा और एक वाटर मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन कर देगा और वहां से लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी बाहर निकलती हुई दिख रही है। जैसा आप देख पा रहे हैं minus one nine seven six kilo joule per mole. That means minus क्या डिनोट कर रहा है यहाँ? माइनस डिनोट कर रहा है बच्चों कि एनर्जी रिलीज हो रही है। यहां से क्या हो रही है? एनर्जी यहां से रिलीज हो रही है बच्चों। That means हमने देखा कि Diborane की रिएक्शन अगर एयर के साथ कराई गई है तो ऑक्साइड और वाटर के बनने के साथ साथ बहुत ज्यादा अमाउंट में एनर्जी भी रिलीज हो रही है। बात क्लियर है। Most of the higher boranes are also spontaneously flammable in air. बहुत सारे बोरेन्स जो हैं हमारे वो स्पॉन्टेनियसली मतलब अपने आप एयर के प्रेजेंस में आते ही फ्लेम देने लग जाते हैं, मतलब बर्न आउट होने लग जाते हैं। बात क्लियर है। Borons are readily hydrolyse by water to give boric acid. अगर बोरोन को बच्चों हाइड्रोलाइसिस करा दिया जाए या फिर वाटर के साथ रिएक्शन करा दी जाए तो वो हमें हाइड्रोबोरिक एसिड या मैं कह दूं Orthoboric Acid का फॉर्मेशन होता हुआ दे देते हैं। जैसे कि B2H6 की रिएक्शन अगर मैं 6 मॉलिक्यूल वाटर के साथ कराता हूं तो मुझे क्या मिल जाएगा? मुझे हाइड्रोबोरिक एसिड या मैं कह दूं Orthoboric Acid मिल जाएगा और एक वाटर मॉलिक्यूल वहां से बाहर निकल जाएगा। बात क्लियर है बच्चों की कैसे किया हमने इस रिएक्शन को?
अब मैं बात करता हूं reaction of ammonia with diborane. अगर अमोनिया की रिएक्शन में Diborane के साथ करा दूं या फिर मैं कहूं Diborane की रिएक्शन में अमोनिया के साथ करा दूं तो क्या प्रोडक्ट मिलेगा। देखिए reaction of ammonia with diborane give initially B two H six dot two N H three which is formulated as B H two N H three का होल ट्वाइस और whole bracket plus four B H four minus. बच्चों एक ही कंपाउंड हमें फॉर्म होता हुआ दिखेगा, एक ऐसा कॉम्प्लेक्स फॉर्म होता हुआ दिखेगा। फर्दर हीटिंग गिव्स बोराजीन। अगर इसको और हीट किया जाता है बच्चों तो वो हमें बोराजीन का फॉर्मेशन होता हुआ दिखेंगे। बोराजीन क्या होता है बच्चों? B three N three H six, जिस तरह बेंजीन पढ़ते हैं वहां पर, इसी तरह बोराजीन है जिसको, जिसका फॉर्मूला होता है B three N six H six, जिसको इनऑर्गेनिक बेंजीन भी बोला जाता है बच्चों। क्या बोला जाता है? इनऑर्गेनिक बेंजीन भी बोला जाता है। बात क्लियर है? In view of its ring structure with alternate B H and N H group. अगर Diborane की रिएक्शन बच्चों किसके साथ, अमोनिया के साथ करा दी जाए तो हमें क्या मिलेगा बच्चों? अगर हम Diborane की रिएक्शन अमोनिया के साथ कराते हैं बच्चों तो हमें इनिशियली फॉर्म होता हुआ दिखता है B two H six dot two N H three. ये हमें सबसे पहले फॉर्म होता हुआ दिखता है और जिसको फॉर्मुलेट करके बच्चों कुछ इस तरह लिखा जाता है, आप देख पा रहे हैं। बात क्लियर है बच्चों, सबसे पहले कैसा लिखा जाता है इसको। और अगर इस जो बनाया हमारा कंपाउंड इसको फर्दर हीट कर दिया जाए तो फर्दर हीट करने में बच्चों ये बोराजीन हमें कन्वर्ट हो जाता है। किसमें कन्वर्ट हो जाता है? बोराजीन में कन्वर्ट हो जाता है। और उसका फॉर्मूला क्या होता है बच्चों? बोराजीन का फॉर्मूला होता है B three N three H six. क्या होता है बच्चों? B three N three H six का क्या होता है? फॉर्मूला होता है। और इसको बच्चों इनऑर्गेनिक बेंजीन भी बोला जाता है। क्यों? In view of its structure with alternate B H and N H group. जो आप बोराजीन की स्ट्रक्चर देख पा रहे हैं बच्चों, उसमें आप देख पा रहे हैं कि B H N H, B H N H ऐसे अल्टरनेट बॉन्ड दिए हुए हैं, इसलिए हम क्या बोलते हैं, ये हमारा है एक तरह से इनऑर्गेनिक बेंजीन। बात क्लियर है? अगर मैं रिएक्शन की बात करूं तो रिएक्शन कैसे होती है? बी टू एच सिक्स की रिएक्शन अगर एन एच थ्री के साथ कराते हैं तो सबसे पहले हमें ये एक कंपाउंड होता हुआ दिखता है, ये एक फॉर्मुलेटेड होता हुआ बनता हुआ दिखता है, और इसको अगर फर्दर हीट करते हैं तो हमें बोराजीन फॉर्मेशन होता हुआ दिखता है बच्चों। बात क्लियर है? और कुछ अमाउंट में हाइड्रोजन गैस वहां से इवॉल्व हो जाती है। बात समझ में आए बच्चों कि किस तरह Diborane की रिएक्शन होती है अमोनिया के साथ। इस रिएक्शन को भी बच्चों हमसे पूछा जाता है कि हमारे पास कौन सा कंपाउंड बनता है जब हम Diborane की रिएक्शन एन एच थ्री के साथ कराते हैं, तो हमें ये कंपाउंड बच्चों फॉर्म होता हुआ दिखता है। बात क्लियर है? ये बात हुई बच्चों रिएक्शन ऑफ Diborane की। अब मैं बात करता हूं बच्चों स्ट्रक्चर ऑफ Diborane की, जहां से भी हमें बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। So the four terminal hydrogen atom and the two boron atom lies on the one plane. अगर मैं Diborane के स्ट्रक्चर की बात करूं बच्चों तो उसके अंदर चार हाइड्रोजन एटम और दोनों बोरोन एटम एक ही प्लेन के अंदर लाई करते हैं बच्चों, जैसे कि आप यहां देख पा रहे हैं। देख पा रहे हैं बच्चों, ये चार हाइड्रोजन एटम मेरे और दोनों बोरोन मेरे एक ही प्लेन के अंदर प्रेजेंट है। And the above and below this plane there are two bridging hydrogen atom. और आप अगर इस प्लेन की मैं बात करूं तो एक मेरा आगे की तरफ प्रेजेंट है और एक मेरा पीछे की तरफ प्रेजेंट है।
बात क्लियर है? या हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि एक मेरा ऊपर की तरफ प्रेजेंट है और एक मेरा नीचे की तरफ प्रेजेंट है। बात क्लियर है बच्चों यहां तक? The four terminal of BH bonds are regular two center two electron bond. मैंने क्या बोला बच्चों? मैंने बोला जो चार टर्मिनल बोरोन हाइड्रोजन बॉन्ड्स हैं मेरे, जो आप चार टर्मिनल मेरे बोरोन हाइड्रोजन बॉन्ड देख पा रहे हैं वो कैसे हैं? वो two centre two electron bond है, मतलब दो ही सेंटर है, जैसे एक बोरोन है एक हाइड्रोजन है और उनके बीच में दो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है। That means two centre two electron bonds है। While the two bridge boron hydrogen boron bonds are different and can be described in terms of three center two electron bond. But यहां पर आप जो ब्रिजिंग हाइड्रोजन देख पा रहे हैं बच्चों, वो मेरे थोड़े डिफरेंट हैं, वो मेरे two centre two electron bond नहीं है बच्चों, वो मेरे कैसे हैं? वो मेरे थ्री सेंटर्ड, यहां पर आप देख पा रहे हैं ये three centred two electron bond है, मतलब दो ही इलेक्ट्रॉन है, एक हाइड्रोजन का और एक बोरोन का, और तीन सेंटर है। बात क्लियर है बच्चों? बात समझ में आई है नहीं आई बच्चों? बात समझ में आ गई आपको यहां तक? Boron also form a series of hydroborates and most important one is the tetrahedral. Boron बच्चों बहुत सारे क्या फॉर्म करता है? हाइड्रोबोरेट्स भी फॉर्म करता है, और उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? Tetrahedral B H four minus ion. जो हमारा tetrahedral B H four minus ion है वो हमारा क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट हाइड्रोबोरेट्स है। बात क्लियर है? Tetrahydridoborates of several metal are known. Lithium and sodium tetrahydridoborates, also known as borohydrides, are prepared by the reaction of metal hydride with B2H6 in diethyl ether. बात क्लियर है बच्चों? मैंने क्या बोला? जो टेट्राहाइड्राइडोबोरेट होते हैं मेरे बहुत सारे मेटल्स के, वो बहुत सारे हमारे पास नोन है। अगर मैं बात करूं लिथियम एंड सोडियम टेट्राहाइड्राइडोबोरेट की, वो भी मेरे क्या हैं? वो भी मेरे बोरोहाइड्राइड्स हैं। बात क्लियर है? और इनकी प्रिपरेशन कैसे की जाती है बच्चों? उनकी प्रिपरेशन की जाती है reaction of metal hydride with B two H six. किसकी प्रेजेंस में? डाई इथाइल ईथर की प्रेजेंस में। अगर बी टू एच सिक्स की रिएक्शन में किसके साथ करा दूं बच्चों? किसी मेटल के साथ करा दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा बताइए? मुझे बोरोहाइड्राइड फॉर्म होते हुए दिख जाएंगे। बात क्लियर है? जैसे मैं बात करता हूं एम एच की रिएक्शन मैंने बी टू एच सिक्स के साथ कराई, मेरा एम क्या है यहाँ? लिथियम हो सकता है, सोडियम हो सकता है, दोनों में से कोई भी मेटल हो सकते हैं। इनकी रिएक्शन अगर मैं बी टू एच सिक्स के साथ कराऊं तो मुझे मिल जाएगा बच्चों M plus B H four minus मिल जाएगा बच्चों। That means क्या मिल जाएगा यहाँ पे? यहाँ, यहाँ मुझे बोरेट्स मिल जाएगा बच्चों। बात क्लियर है? अब मैं बात करता हूं बच्चों बॉन्डिंग इन Diborane के अंदर, कि Diborane के अंदर बॉन्डिंग कैसी होती है। Each boron atom uses sp3 hybridized for bonding. जो बोरोन होता है मेरा Diborane के अंदर, वो बोरोन मेरा sp3 hybridise होता है बच्चों। कैसा होता है? sp3 hybridise होता है। Out of the four sp3 hybrid on each boron atom, one is without an electron shown as broken line. जो हमारा sp3 होता है उसके अंदर sp3 hybrid orbital होते हैं बोरोन के पास चार, उसके अंदर से जो एक बॉन्ड है वो ब्रोकन लाइन से देखने को मिल रहा है। क्यों? क्योंकि वो एम्प्टी होता है बच्चों। कैसा होता है? एम्प्टी होता है। आप जानते हैं बोरोन के पास वैलेंस शेल में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, that means वो तीन ही इलेक्ट्रॉन बना सकता है। चौथा बॉन्ड आपको एम्प्टी बॉन्ड दिखाई दे रहा है जो कि एक ब्रोकन लाइन से या फिर मैं कह दूं डैश लाइन से फॉर्म होता हुआ दिख रहा है। बात क्लियर है? The terminal boron hydrogen bonds are normal two centre two electron bonds. हमने पढ़ा था बच्चों, जो टर्मिनल बोरोन हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं वो two centre two electron bond होते हैं, बट जो ब्रिजिंग हाइड्रोजन वाले बॉन्ड होते हैं मेरे, जो दो ब्रिजिंग हाइड्रोजन वाले बॉन्ड दिखाई दे रहे हैं आपको, बी एच बी बॉन्ड दिखाई दे रहे हैं, वो कैसे होते हैं? वो three centre two electron bond होते हैं। वो कैसे होते हैं बच्चों? तीन सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड होते हैं। बात क्लियर है? The three centre two electron bridge bonds are also referred as to banana bond. उन्हीं को बच्चों बनाना बॉन्ड्स भी कहा जाता है। कैसे? अगर मैं इसको कुछ इस तरह कन्वर्ट कर दूं तो वो मेरे एक बनाना जैसी शेप में आ गए हैं, इसलिए उन्हें बनाना बॉन्ड्स भी कहा जाता है बच्चों। बात क्लियर है? सो I hope आप सबको समझ आया होगा कि किस तरह हमने Diborane के स्ट्रक्चर के बारे में स्टडी की है बच्चों। ये सब था हमारा Diborane की स्ट्रक्चर और उसकी बॉन्डिंग के बारे में, और आज हमने सारा कवर किया है बोरोन के सारे कंपाउंड जो इंपॉर्टेंट कंपाउंड थे हमारे, जैसे Borax हो गया बच्चों, एक हमने क्या पढ़ा था, एक हमने अभी Diborane पढ़ लिया है, उससे पहले हमने क्या पढ़ा था, Orthoboric Acid हो गया। इन सब के बारे में हमने आज डिटेल स्टडी की थी। I hope आप सबको समझ में आया होगा। Thank you.